Hello friends, welcome to batpens. आज के वीडियो में मैं बताऊंगा CORRECTION TAPE के तीन प्रॉब्लम्स के बारे में और उन्हें कैसे ठीक करते हैं। पहला प्रॉब्लम, अगर आप जल्दी जल्दी CORRECTION TAPE को यूज करते हैं तो इसका टेप एक तरफ जाम हो जाएगा, जिसकी वजह से आप इसे अच्छे से यूज नहीं कर पाएंगे। इसे ठीक करने के लिए आपको एक पेन का जरूरत पड़ेगा। इसे ठीक करने के लिए आपको टेप को थोड़ा सा खींच के इसके पुराने वाले पोजीशन में लाना है। उसके बाद देखेंगे आपका टेप थोड़ा सा लूज हो चुका होगा। उसे ठीक करने के लिए इसमें एक गियर है। इस गियर को टाइट करने के लिए मेरे पास एक सही टूल नहीं है, इसकी वजह से मैं एक 60 डिग्री का सेट स्क्वायर यूज कर रहा हूँ। इसे टाइट करने के लिए आपको इसे क्लॉकवाइज रोटेट करना है। आप देख सकते हैं इसका टेप टाइट हो चुका है और इसके बाद आसानी से आप इसे यूज कर पाएंगे। दूसरा और काफी कॉमन प्रॉब्लम है टेप का लूज हो जाना। इसे ठीक करने के लिए सारे ही CORRECTION TAPE में एक गियर होता है। अगर आपके पास Kokuyo का CORRECTION TAPE है तो आपको एक राउंडर का जरूरत पड़ेगा। उसके बाद जिस डायरेक्शन में एरो है उस तरफ आपको गियर को घुमाना है। उसके बाद देखेंगे आपका टेप पहले जैसा टाइट हो जाएगा। अगर आपके पास Tombow का मोनो CORRECTION TAPE है तो आप इसे ठीक करने के लिए एक स्क्रू ड्राइवर यूज कर सकते हैं। अभी मेरे पास एक स्क्रू ड्राइवर नहीं है, इसकी वजह से मैं एक 60 डिग्री का सेट स्क्वायर यूज कर रहा हूँ। इसे ठीक करने के लिए आपको ऐसे लेना है और उसके बाद जिस तरफ एरो पॉइंट किया गया है उस तरफ आपको सेट स्क्वायर को घुमाना है और आप देखेंगे आपका टेप अच्छे से टाइट हो चुका होगा। उसके बाद आप इसे आसानी से यूज कर पाएंगे। तीसरा और सबसे बड़ा प्रॉब्लम है जब आपका टेप टूट जाता है। इसे ठीक करने के लिए आपको पहले आपके CORRECTION TAPE को अच्छे से खोलना है। टेप को खोलने के लिए आपको एक राउंडर का जरूरत पड़ेगा। आपको पहले किसी भी एक जगह पे थोड़ा सा गैप क्रिएट करना है और उसके बाद आपको सेट स्क्वायर लेना है और इस तरह से इसे खोलते जाना है। आप देख सकते हैं CORRECTION TAPE पूरी तरह से खुल चुका है। टेप को जोड़ने के लिए पहले आपको एक सिलेंडर निकालना पड़ेगा। आप सिलेंडर को ध्यान से निकालिए ताकि ये टूटे ना। उसके बाद आपको इस तरह का एक सेलो टेप का स्टैंड जरूरत पड़ेगा। उसके बाद मैं जैसे कर रहा हूँ आपको भी उसी तरह करना है। आपको टेप का एक एंड लेना है और उसके बाद टेप के नीचे से आपको ऐसे चिपका लेना है और आपको थोड़ा सा गैप छोड़ना है दूसरे एंड के लिए और उसके बाद दूसरे एंड को लेना है और उसी तरह नीचे से अच्छे से चिपका लेना है। उसके बाद एक कैंची की मदद से दोनों साइड को काट लेना है और जो टेप एक्सटेंड हुआ है उसे अंदर की तरफ चिपका लेना है। आप देख सकते हैं आपका टेप अब जुड़ चुका है। अब बारी है टेप को असेंबल करने की। असेंबल करने के लिए आपको पहले इस टेप को ऐसे घुमाना है और उसके बाद इस तरह से लाके आप ध्यान रखिए कि आपका टेप ना टूटे। धीरे से लाकर पहले जिस जगह पे था उस जगह पर रख लेना है। आप ध्यान रखिए कि इसका गियर नीचे की तरफ रहे।
और उसके बाद इसके कैप को भी लगा लेना है। और इसके दूसरे कवर को भी। और उसे थोड़ा सा प्रेस कर देना है। उसके बाद देखेंगे आपका टेप थोड़ा सा लूज हो गया होगा। उसे ठीक करने के लिए आपको पहले की तरह ये सेट स्क्वायर लेना है और उसके बाद इसके गियर को क्लॉकवाइज घुमाना है, जिस तरफ़ एरो मार्क है। उसके बाद देखेंगे आपका टेप पहले के जैसा अच्छे से काम करना लगेगा। अगर आप किसी और टाइप के प्रॉब्लम फेस करते हैं इन करेक्शन टेप में तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं। मैं उसके रिगार्डिंग एक वीडियो बना दूँगा। Have a nice day. Thanks for watching.